Hello friends, welcome to my channel Mummyketips&food. तो आज मैं बना रही हूँ Aloodoopki, जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो आप इसको ज़रूर से ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मुझे लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलना। साथ ही बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसके लिए मैंने सबसे पहले लिए हैं उबले हुए आलू, जो कि मैंने एक बोल में काट करके रख दिए हैं। और दूसरी तरफ जो है मैंने एक बोल में एक कप जो है फ्रेश दही ले रखी है और इसमें जो हूँ मैं आधी चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा नमक डालूँगी और आधी चम्मच मिर्ची डालूँगी और आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच जो हूँ मैं इसमें धनिया डालूँगी। और थोड़ी सी जो है मैंने हाथ पे कस्तूरी मेथी ली है, इसको क्रश करके डालेंगे और इन सब मसालों को मिक्स करके रख देंगे। सारे मसालों को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही लेना। यहाँ मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है, रिफाइंड ऑयल है ये। और इसमें मैं एक बड़ा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। ये हैं दो बड़ी हरी मिर्ची और ये हैं तीन से चार लहसुन की कलियाँ जो मैंने बारीक काट के डाल दिया है। यह है पाँच से छः चेरी टमाटर जो कि बहुत खट्टे होते हैं, इनको मैं काट करके इसमें डाल रही हूँ और इसमें मिला दूँगी मैं हल्का सा नमक, क्योंकि हमने जो है बैटर में भी थोड़ा नमक डाल रखा है। और आधा चम्मच के करीब मैं इसमें धनिया डाल रही हूँ और इनको इसके साथ मिक्स करके थोड़ा सा पानी डालकर मैं करीबन इसमें एक बड़ा चम्मच पानी डाल करके इसको मिला करके और ढक करके इसको हम पका देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए और मसाले भी अच्छे से पक जाएं। और गैस की फ्लेम को लो कर देना। और जो है मसाले जो है अच्छे से पक चुके हैं और हम इनको टमाटर को जो है अच्छे से दबा दबा करके इसको पकाएंगे। उसके बाद जो है हम उसमें आलू मिक्स कर देंगे और अच्छे से सारे मसालों के साथ उसको मिला देंगे। मैंने इसमें हींग डाली है थोड़ी सी और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करके जो है इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। अब गैस की फ्लेम को जो है हम मीडियम करेंगे। थोड़ी देर बाद बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और इसके बाद जो है जब ये थोड़ा सा आलू सा हल्का सा पक जाए तो उसमें जो है हम दही वाला बैटर डालेंगे। इसको हम मिक्स करके जो है अच्छे से इसके ऊपर डाल देंगे। दही डालने के बाद जो है हम सारे मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको इसके ऊपर जो है हम थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि दही का बैटर थोड़ा गाढ़ा हो गया है। और पानी डालने के बाद मिला करके इसको जो है ना हम थोड़ी देर के लिए पकाने के लिए रख देंगे। और गैस की फ्लेम को जो है हमने मीडियम ही रखना है। तीन से चार मिनट के लिए जो है हम इसको ढक के पकने के लिए रख देंगे। और इसके बाद जो है हम इसको चेक करेंगे, करछी लगा करके देखना नीचे ना लगे बैटर। और अगर दही ने जो है अपना ऑयल छोड़ दिया है अगर ऊपर से।
तो समझ जाओ कि सब्ज़ी तैयार हो गई है। और अब यहाँ पे जो है आप बारीक बारीक धनिया काट के ऊपर से डाल सकते हो। और मैं अब गैस की फ्लेम को जो हूँ बंद कर दूँगी और इसको एक बोल पे डिश आउट कर रही हूँ। तो ये डुबकी वाले आलू आपको कैसे लगे आप ज़रूर से इसको ट्राई करना। आप इसको रोटी, पराठे या नान के साथ सर्व कर सकते हो। बहुत टेस्टी लगेगी खाने में, आप इसको ज़रूर से ट्राई करना।